हमारे वक्त की धड़कन, हमारा चिंतन, हमारी भावनाएं, हमारे विचार, कभी कोमल बातचीत तो कभी इंटरेक्शन तेज तर्रार। तय करें मिलकर what is wrong, what is right. ITV पर Ashok Vyas के साथ Insight Tonight. नमस्कार, मैं Ashok Vyas और ये बड़े सौभाग्य की बात होती है New York शहर में बैठकर जो भारतीय मूल्यों के साथ भारतीय अध्यात्म संपदा का न केवल अनुसंधान करते हैं, उसको आत्मसात करते हैं, वो पूरी करुणा और उदारता के साथ बांटने के लिए भारत से सात समुंदर पार अमेरिका तक पधारते हैं। और हमारा सौभाग्य है कि अवधूत शिवानंद बाबा जी के नाम से जिन्हें जानते हैं, पर अधिकतर सब उनकी प्रसन्नता और उनके मुख पर जो मुस्कान है उसको हमेशा याद करते हैं, आनंदित होते हैं। ये जो आनंद का भाव है वो उनके साथ संवाद से हमारे भीतर और अधिक उजागर हो और हम उसको स्थायी रूप से रख पाएँ, ऐसी प्रार्थना के साथ मैं आपका धन्यवाद करते हुए आपके पास आया हूँ। तो बाबा जी, हम सबका जीवन जो है वो एक प्रकार से तो एक सा ही है, सब सांस लेते हैं, सबको शरीर मिला है, पर जिस तरह से हम इसको अपनाते हैं उसमें तो बहुत विविधता है। तो आपने जैसे अपनाया, इसकी जो दिशा हुई, इसकी जो प्रेरणा हुई, इसकी जो एक सघन स्पष्टता हुई, ऐसा कोई एक क्षण था क्या?
देखिए, ये सब शिव कृपा से होता है। मैं आठ साल का था तो मुझे एक बहुत ही परम सिद्ध योगी 108 स्वामी जगन्नाथ जी ने दीक्षा दे दी। और एक रहस्य उन्होंने बताया कि देखो, जो तुम मनुष्य समझ रहे हो अपने आप को, ये शुरुआत है, तुम अनंत हो और अपने भीतर के रहस्यों को खोलते जाओ, तुम्हारे भीतर की जो अनंत की शक्तियां हैं उसको जगाते जाओ और वास्तविक पूर्ण अनंत को प्राप्त होने के लिए तुम्हारा जन्म हुआ है। नर से नारायण होने के लिए तुम्हारा जन्म हुआ है, तो जन्म को सार्थक करो। मैं तुमको शक्ति दूंगा, मैं तुम्हारा मार्गदर्शन करूंगा और तुम्हारी बांह पकड़ के तुमको आगे बढ़ा दूंगा। तो तब से मेरी शुरुआत हुई और उसके बाद मैंने अनुभव करना शुरू किया कि मनुष्य दुखी होता ही क्यों है।
मनुष्य अभाव में रहता ही क्यों है? मनुष्य रोगी होता ही क्यों है? जबकि उसके भीतर अनंत की शक्तियां हैं जिससे वो अपने को पूर्ण रूप से स्वस्थ कर सकता है, हील कर सकता है। उसके अंदर इतनी शक्तियां हैं कि वो पूर्ण संपन्नता को प्राप्त कर सकता है, सफलता को प्राप्त कर सकता है। और जो मेरी साधना के द्वारा जो मुझे प्राप्त हुआ वो ये है कि मनुष्य ही सत चित्त आनंद है। तो बाहर क्यों खुशी खोजते हो? वो तुम्हारे भीतर है। तो वो साधना की उपलब्धियां जो मुझे हुई, अब मैंने विश्व में सभी को वही बताने के लिए कि तुम्हारा जन्म दुख भोगने के लिए नहीं हुआ, तुम्हारा जन्म रोगों को प्राप्त करने के लिए नहीं हुआ, तुम्हारा वास्तविक स्वरूप जो है वो ज्योतिर्मय है, सच्चित आनंद है। और वास्तव में मनुष्य ने इसीलिए जन्म लिया कि शरीर के माध्यम से वो अपने आप को पहचान सके, वो सच्चित आनंद को प्राप्त कर सके। और सच्ची बात तो ये है कि you are the creator of your own destiny. तुम ही रचयिता हो और तुम ही स्वयं प्रकाशित हो। तो फिर जब तुम ही रचयिता हो तो तुम अभाव में कैसे हो गए? कहीं ना कहीं ज्ञान की कमी है और वो मार्गदर्शन करने के लिए मैं यूएसए आया हूं कि लोग पूर्ण रूप से स्वस्थ हो। और विश्व में दो ही मिशन लेके चल रहा हूं, एक तो पूर्ण स्वास्थ्य और पर और पूर्ण जो है भोजन सबको प्राप्त हो। तो जो शिवयोग कॉस्मिक मेडिसिन जिसकी मैंने खोज करी, उससे आज सारे डॉक्टर्स मॉडर्न मेडिसिन को जो प्रैक्टिस करते हैं, जब वो शिवयोग कॉस्मिक मेडिसिन को कंबाइन कर रहे हैं तो वो सभी कह रहे हैं, जब पहले कहते थे ये हर बीमारी इनक्योरेबल है, अब कह रहे हैं शिवयोग को जोड़ने के बाद एवरी डिजीज is curable.
और मैं आपको इंटरप्ट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आपकी सारी बातें ऐसी हैं जिनको सुनकर हम अंदर से हाँ हाँ करते हैं, फिर हम सोचते हैं इंटेलेक्चुअली ये बात मुझे भी पता है लेकिन ये मेरे अभ्यास में नहीं आती है। जैसे आपने कहा कि you are creator of your own destiny और आपके भीतर अनंत शक्ति है, पर हम में से चाहे अमेरिका रह रहे हो, भारत या कहीं भी रह रहे हो, अधिकतर लोग सीमाओं से जूझ रहे हैं और सीमाओं से जूझते हुए जो एक आंतरिक क्रंदन है उसको छुपाते छुपाते एक तरह का आडंबर भी ओढ़ लेते हैं, ऊपर से प्रकट करते हैं, आ, कुछ और भीतर होते हैं कुछ। तो ये जो कॉस्मिक मेडिसिन की तरफ आने से पहले जो मन के स्तर पर आपकी उपस्थिति से आप जिस तरह से सिखाते हैं, मैं भी ऐसे कई लोगों से मिला हूँ जो अपने आप को और अधिक सहज पाने लग जाते हैं। तो ये जो अभ्यास है, इसका अगर आप कुछ थोड़ा सा स्वरूप हमारे दर्शकों को जो आपकी नियमित सत्संग में नहीं भी आ पाए हों, लेकिन उनको कुछ थोड़ा संकेत मिल पाए।
देखिए, जब भी आप कोई बात बताओगे तो व्यक्ति विश्लेषण तो करेगा। इसको मैं वैज्ञानिक रूप से बताता हूँ। आपने मन की बात करी, जो आपकी माइंड पावर जो सौ प्रतिशत है, उसका कॉन्शियस माइंड सिर्फ चार परसेंट है। नाइन्टी सिक्स परसेंट तो किसी ने अनुभव नहीं करा अपनी शक्ति को। उसके बाद जो आपने बात करी इंटेलेक्चुअल, जो इंटेलेक्चुअल व्यक्ति है वो चार परसेंट में जो ब्रेन है, मेडिकली देखा जाए तो लेफ्ट ब्रेन और right brain, right brain creative है, लेफ्ट ब्रेन लॉजिक है। इंटेलेक्चुअल लेफ्ट ब्रेन का बहुत बड़ा पहलवान होता है, वो कुश्ती उसी से लड़ता है। लेकिन चार परसेंट का दो परसेंट ही रह गया इंटेलेक्चुअल जो है, और वो डिबेट करता है। और ये वास्तव में कहा गया है कि सबसे ज़्यादा बढ़िया डिबेट वो व्यक्ति कर सकता है जिसको उस सब्जेक्ट के बारे में मालूम ना हो। इसीलिए कचहरी में जो खुद केस लड़ रहा है वो नहीं डिबेट करता, क्योंकि उसको तो मालूम है, वो वकील को लेके आता है, क्योंकि वकील को पता नहीं है इसलिए वो जिरा बहुत अच्छी करता है। लेकिन अंतर्मन जानता है कि वास्तविक क्या है, सत्य क्या है। आज का मनुष्य संसार का तो सब कुछ उसको प्राप्त हो गया, एक्सटर्नली वो जूझ रहा है सब कुछ प्राप्त करने के लिए, लेकिन अंदर फिर भी प्यास है, खोज है, दुख है, एक खालीपन है। वो इसलिए क्योंकि शरीर का भोजन तो आप रोज दे ही रहे हो, लेकिन मन भूखा है, आत्मा भूखी है। You are not giving food to the mind, you are not giving food to the soul. और जब कोई भी व्यक्ति आता है वो अपना एक बिलीफ सिस्टम को साथ लेके आता है। तो हमारे शिव योग में हम किसी को समझाते नहीं, किसी को बताते ही नहीं, सीधा शक्तिपात होता है, कुंडलनी जागृत होती है, अनुभूति अपने आप होनी शुरू हो जाती है। और जो मुझे बोलना होता है वो जो है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के द्वारा मैं उनको अनुभूति करा देता हूँ। क्योंकि आनंद है क्या, आज अगर किसी से कहने जाओगे तो वो बोलेगा पहले ये डिप्रेशन के लेवल बताओ, तो उसका डिप्रेशन खोल देना और आनंद की स्थिति में लेकर के आना, ये शिव योग के लिए बड़ा सहज है। डिप्रेशन कितना भी बड़ा डिप्रेशन हो, तीन दिन में ठीक हो जाता है। जिसका कैंसर, जो डॉक्टर ने कहा हो कि भाई फोर्थ डिग्री कैंसर हो गया, और पंद्रह बीस दिन के बाद डॉक्टर कहता नहीं फोर्थ नहीं, अब तो फर्स्ट डिग्री है, और दो महीने के बाद कहता नहीं तुम्हारे तो है ही नहीं, शायद रिपोर्ट गलत थी। तो वो कितना भी इंटेलेक्चुअल हो, वो शिव योगी तो होगा ही होगा, बन ही जाएगा। इसलिए मैं जहाँ भी साधना करवाता हूँ, मैं कहता हूँ आप नॉन बिलीवर को ही लेके आओ, सबसे ज़्यादा पावरफुल वही बिलीवर बनता है। जब एक्सपीरियंस करता है, जब अपने अंदर की शक्तियों को जागृत करता है, और जो असाध्य से असाध्य परेशानियां या रोग से जो वो ग्रसित होता है, जब वो गायब हो जाते हैं, वो दूर हो जाते हैं, तब तो वो मानता ही है। अभी शिविर था तो हमारे यहाँ एक डॉक्टर साहब आए थे, डेंटल सर्जन थे। उनकी पत्नी पहले ही शिवयोगी हो गई थी, तो वो गुस्साते थे कि तुम दो घंटा बैठ के क्या साधना करती हो। लेकिन पाँच दिन करने के बाद उन्होंने कहा मैंने बहुत देर कर दी, अब मुझे ये लगता है कि मैं पहले क्यों नहीं आया। मैंने कुछ नहीं बताया, साधना कराई, शक्ति का जब अनुभव हुआ, वो कॉस्मिक एनर्जी जब उनके भीतर प्रवाहित होने शुरू हुई, तो उनको लगा कि जितना उनको ज्ञान है उसके आगे का भी ज्ञान है। मैं सत्य ये बताना चाहता हूँ कि जो साइंस है, हम साइंस को भी बहुत मानते हैं, हम साइंस को भगवान मानते हैं। Science is the God which is already been discovered, but God is the science which is yet to be discovered. और वो वाली साइंस मैं आपको अनुभव कराने आया हूँ। इसलिए अब सभी डॉक्टर्स, सभी साइंटिस्ट बोलते हैं Shiv Yog is a science beyond science. और प्रगति रुकनी नहीं चाहिए, इन्वेंशन होना चाहिए। जब मॉडर्न मेडिसिन का विकास हो रहा है, क्यों हो रहा है? Because they want to cure, they want to relieve the people, उनकी सफरिंग को वो दूर करना चाहते हैं। लेकिन अगर वो हेल्पलेस हो गए तो एक और पद्धति है, वो है शिव योग, कॉस्मिक मेडिसिन। वो इंट्रोड्यूस करते ही अब लोगों के रोग ठीक हो रहे हैं। तो साइंस का रुझान अब इस तरफ बढ़ रहा है।
ये शिव योग कॉस्मिक मेडिसिन के बारे में जिस तरह से बाबा जी से सुनते हैं तो एक आश्वस्ति होती है और ये भी मन में प्रश्न आता है कि इसका बहुत गति के साथ में पूरे विश्व में प्रसार होना चाहिए और हो भी रहा है, कई लोग इससे लाभान्वित भी हो रहे हैं। सबका अपना अपना स्तर समझ का है बाबा जी, उस हिसाब से मैं फिर प्रारंभिक सीढ़ी से बात करता हूँ। तो हम लोग जो सुनते हैं ऐसा लगता है कि जब हम अपेक्षा रहित होते हैं तो हम अधिक आनंदित हो पाते हैं, क्योंकि अपेक्षा हमारे कंधे पर बैठकर या हमारी आंखों पर पट्टी नहीं बांधती है। पर उसमें फिर जब आप अपेक्षा रहित आनंद की अनुभूति करते हुए व्यावहारिक जगत में आते हैं तो प्रश्न आता है कि ये कहीं मूर्खता तो नहीं है, क्योंकि व्यावहारिक जगत एक ऐसी समझ की मांग करता है जिसमें दोनों का संतुलन हो। उत्तरदायित्वों के निर्वहन के लिए अपेक्षा रखकर आप कार्य कर रहे हो और साथ में आनंदित भी हो। आप मेरा संकेत समझ रहे होंगे।
देखिए, आप उस तरफ संकेत कर रहे हैं कि जो धर्म और अध्यात्म कहता है हैव नो डिजायर और हैव लेस डिजायर्स। शिव योग ये बात कहता ही नहीं, क्योंकि जिस दिन आपकी डिजायर खत्म हो गई तो you will become a zombie और you will become a Buddha. क्योंकि फाइनल असेंशन तक पहुंचना वो भी तो एक डिजायर है, लेकिन आपके अंदर शक्तियां होनी चाहिए जो आप प्राप्त करना चाहते हो। जो बहुत भूखा है उसकी डिजायर है उसको भोजन मिल जाए, और उस समय अगर मैं बोलूं जाकर के हैव नो डिजायर, तो बेचारा क्या करेगा? लेकिन अगर उसको भोजन दे दूंगा, he will have no desire for the food. उसी तरीके से अचीवमेंट जो है that is more important. Awakening your infinite potential वो ज़्यादा ज़रूरी है। और जब वो होता जाएगा तब अपने आप पिछली डिज़ायर जो है वो दूर होती जाएगी। जब बिहेवियरल साइंस आप करते हैं, पढ़ते हैं मैनेजमेंट में, तो मैस्कल लॉ ऑफ हायरार्की है। तो पहला नीड होती फूड, शेल्टर, क्लोथिंग। जब वो फुलफिल हो जाती तब quality of food, quality of shelter, और जब ये सब चीज़ें मिलनी शुरू हो जाती है तो फिर एक स्टेज आती सेल्फ एस्टीम। मैंने सब कुछ तो प्राप्त कर लिया। ऐसे बहुत से लोग आते हैं, कहते मैंने संसार की सारी सफलता प्राप्त कर ली, लेकिन मैं अभी अधूरा महसूस कर रहा हूँ, तो वो क्या है? तो मैंने कहा कि तुम्हारे ने अंदर की सफलता अभी प्राप्त नहीं की। इसलिए शिव योग कहता है कि 200% जीवन जीना है। Your journey must begin. और जब आप इंटरनल अचीवमेंट शुरू करते हो तो जैसा आपने कहा कि भाई जीवन है, संसार है, उसको पालना भी है अपने आप को, आप ज़्यादा पाल सकते हो। जब आपके अंदर आंतरिक शिव योग की ऊर्जा होगी तो आप ज़्यादा सफल हो सकते हो, व्यवहार कुशल भी हो सकते हो और संसार कुशल भी हो सकते हो। और यही चीज़ हमने देखा है कि जो हमारे यूथ हैं, now they are more successful. हम शिव योग में सिखाते हैं the goal manifestation in higher dimension. ये नया शब्द है, गोल मैनिफेस्टेशन तो मैनेजमेंट सिखाती है, पर शिव योग मैनेजमेंट जो है वो ज़्यादा पावरफुल है। और उसमें हम सिखाते हैं कि जो भी आपका उद्देश्य है, you start vibrating at a higher frequency than the goal which you have. और तब आप जो काम करते हो, it's very easy to achieve your goal और बहुत सक्सेस आप आसानी से प्राप्त कर सकते हो। मैं फिर वही अभ्यास कराता हूँ, you are the creator of your own destiny, so why not to create a destiny which you want? Why do you succumb to the problems which you face? Create.
Create, and each and every word of Babaji fills us with a sense of positive energy and optimism. और जो आपने गोल मैनिफेस्टेशन की बात कही है, उसको लेते हुए मुझे याद आता है, हमें से बहुत सारे लोग क्लियर ही नहीं होते हैं कि हमें चाहिए क्या। तो कुछ समय हम एक यात्रा करते हैं, फिर लगता है कि नहीं हम तो गलत पहुंच गए। तो मैं आपका जो मुद्रा है उसे <laughs> समझ रहा हूँ कि आपको ये स्पष्ट है, पता है कि किस तरह से स्पष्टता आ सकती है। तो इसके बारे में कृपा करके थोड़ा बताएं कि हम अपने जीवन के लक्ष्य के निर्धारण के बारे में कैसे और स्पष्ट हो सकते हैं।
देखिए, आप किसी भी शिवयोगी को मिलोगे तो हर शिवयोगी कहेगा कि he knows what is his goal. और खाली वही नहीं, उसने अपना पूरा लाइफ स्क्रिप्ट लिखा होता है कि अभी वो किस स्थिति पे पहुंचना चाहता है। Every Shivyogi is a visionary, क्योंकि एक प्रोसेस है which is a thought process, लेकिन हजारों विचार आ रहे हैं, कई हजार विचार एक दिन में आ जाते हैं, लेकिन उसकी पावर लाने के लिए विचारों को कम करना होगा और विजन को क्रिएट करना होगा। आप किसी भी शिव योगी को मिलोगे, he'll say I am a visionary.
He has a vision about his body, उसका शरीर कैसा होना चाहिए, उसका हेल्थ का लेवल कैसा होना चाहिए। Then he is a visionary about his family, उसका परिवार कैसा होना चाहिए और सभी लोग कितने सुखी होने चाहिए। जो शिव योगी है वो अपने बैंक बैलेंस का जो है वो भी क्रिएट करेगा, लेकिन उसी के साथ साथ अपने हैप्पीनेस इंडेक्स जो है वो दोनों चीज़ों के ग्राफ वो देखता है कि मैं दोनों जो है उसमें मुझे अचीवमेंट होनी है। तो जो गोल मैनिफेस्टेशन है ये शिव योगी को सबसे पहले आती है। वो अपनी गोल्डन बुक लिखता है, this is my life script और what is my ultimate goal in my life, what is my mid term goal, what is my immediate goal. और जब भी जो गोल है उसमें कर्म भी करना होता है, लेकिन उसी के साथ साथ कॉस्मिक एनर्जी को भी उसमें ऐड करते हैं, पावर बढ़ती है, उसमें मंत्र की शक्ति को डालते हैं, तो इंस्टेंटली जो है उनका गोल जो है वो अचीव होता है। Time is not the factor. तो बहुत से लोग बोलते हैं कि बाबा जी मैं तो कर्म योगी हूँ। मैंने कहा योग शब्द क्यों लगा रहे हो? तो मेहनत कहते जी हम तो काम करते हैं और काम में हमें जो मिल जाता है हम, तो मैंने फिर कार्मिक बोलो। योग का मतलब है जुड़ना। कर्म योग यानी कि मैं मेहनत करूंगा और जुड़ूंगा। तुम्हें मालूम है किससे जुड़ना चाहते हो? उस कॉस्मिक पावर से। मैं physically I am giving navigation, direction. Motor boat पानी में चल रही है, बड़ी स्पीड से चल रही है और डायरेक्शन दी जाती है। तुम सिर्फ कर्म जो कर रहे हो डायरेक्शन दे रहे हो, लेकिन उसके साथ साथ तुम्हारे को इंजन चलता हुआ होना चाहिए। वो योग की स्थिति है। उस अनंत से जब जुड़ते हो तो तुम कर्म करते हो, डायरेक्शन दे रहे हो, शक्ति जो है तुम्हारे को तुम्हारा गोल जो है उस तरफ गंतव्य तक लेकर के जाती है। तो ये सब उनको सिखा रहा हूँ। तो उसमें मंत्र की शक्ति है, ध्यान की शक्ति है, वो जो कॉस्मिक एनर्जी की एम्पावरमेंट वो देता हूँ। ये सब देने के बाद मैंने कहा तुम्हारी मोटर वोट रेडी हो गई, अब नेविगेट करो, गोल डिसाइड करो एंड अचीव that goal. तुम्हारा जन्म ये सोचने के लिए नहीं हुआ कि I am helpless और मैं क्या करूँगा। There is ample available for everyone in the universe.
Learn to tap, and I am teaching how to tap, how to create from the universe. You are the creator. तो गोल मैनिफेस्टेशन होती है।
बहुत ही सुंदर है ये सारे जो शब्द हैं, उनके साथ अनुभूति और स्पष्टता जो बाबा जी की हम तक आती है, तो ऐसा लगता है कि अभी वो सब करने के लिए हम तत्पर हो जाएं जिसका हमने बहुत लंबे समय से विचार किया है। और एक बात बाबा जी जो भारत में भी होगी और यहाँ भी होगी, जो माता पिता हैं और स्मार्ट फ़ोन के युग में बच्चे जितने स्मार्ट हैं, तो उसको लेते हुए कई दुविधाएं आती हैं, कैसे उनको अनुशासित करें, उसके बारे में आप कुछ संकेत करें। ऐसा निवेदन करने के साथ साथ मैं ये सौभाग्य अपना आपकी उपस्थिति में अपने दर्शकों से बांटना चाहता हूँ कि मैंने आपके सुपुत्र ईशान जी के साथ जो संवाद का अवसर पाया था, तो मुझे लगा ये कैसे संभव है कि जो मेधा जिसका संबंध आध्यात्मिक चेतना के साथ है, वो एक पुत्र अपने पिता से इस तरह सघनता से सीख पाए। और एक बात उनकी आपके साथ याद करते हुए उन्होंने कहा कि मैंने बाबा जी की फ़ोटो अलग अलग एंगल से खींची और हमेशा वो मुस्कुराते हुए आते हैं, कभी <laughs> उनकी फ़ोटो मुंह लटकाए हुए आई नहीं। तो बात उनकी लेते हुए फिर ये कि आने वाली पीढ़ी तक ये जो ज्ञान संपदा है उसको संस्कारों को पहुंचाने का जो एक चुनौती का सामना हम कर रहे हैं।
देखिए, जो हमारी प्राचीन संस्कृति है सप्तऋषियों की, शिवयोग की परंपरा, उसमें कहते हैं कि संतान जो है, पुत्र है, उसका पिता पिता ना होके अगर मित्र होगा तो उसको ज़्यादा गाइडेंस देगा। हमारे शिवयोग में जो गुरु है वो भी मित्र है, पिता है वो भी मित्र है। तो ईशान को जो पाला मैंने, तो मैं उसका मित्र बन के पाला। और जब फ्रेंड एक ज़्यादा पावरफुल फ्रेंड होता है तो उसका जूनियर फ्रेंड उसकी बड़ी इज्जत करता है, और अगर पावरफुल पिता हो तो बेटा उसको ज़्यादा पसंद नहीं करता। इसलिए जो है वो आइडियल बना मैं। I I try to be ideal, not a impostor. तो मैंने इम्पोज कुछ नहीं किया, मैंने उसके लिए आइडियल बना। और यूथ जो है, आज का यूथ बहुत इंटेलिजेंट है। मैं सच्ची बात बताऊं, हम लोग तो जानते हैं कि ये 2000 से आगे के जो बच्चे पैदा हो रहे हैं वो सब महर्षि, very high souls they are taking birth.
आप ध्यान से देखोगे, अभी जो बच्चा पैदा होता है उसकी आंख में इतना तेज होता है कि आप देखोगे तो वो गहरा आपके अंदर तक देखता है। और ये जितने बच्चे हैं, they are taking birth so that they can save the humanity and they can help the mother earth to ascend into higher dimension. तो ये जो बच्चे हैं, ये आप पहले जैसे बोल देते थे ये करो, करना शुरू कर देते थे। अभी वो कहते हैं कि मैं क्यों करूं, मुझे आप बताइए। अब अंधविश्वास नहीं करेंगे। तो अगर उसके पास स्मार्टफोन है और आप उस स्मार्टफोन से कम स्मार्ट हो, they will not value you. But if you are smarter than their smartphone, then they will be more attracted towards you. इस समय साइंस जितनी तेजी से चल रहा है, ये बड़ी आवश्यकता है कि अध्यात्म भी उतनी तेजी से चलना चाहिए, तभी एक इक्विलिब्रियम हम पैदा कर पाएंगे। जो साइंस मैं बोलता था कि आपके अंदर की जो इनर पावर है, साइंस बाहर उसको डेवलप कर रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को डेवलप कर रहा है, लेकिन इनर इंटेलिजेंस वो भूल रहे हैं। और इनर पावर और इनर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और इनर फार्मास्यूटिकल, आपके अंदर भी एक दवा की कंपनी है, उसको भूल रहे हैं। तो जो मॉडर्न एजुकेशन या मॉडर्न साइंस भूल रही है, उसको शिव योग के द्वारा मैं कंप्लीमेंट कर रहा हूँ। मैं प्रत्येक मनुष्य के भीतर जो दवा की कंपनी है उसको खोल रहा हूँ। जो मनुष्य के भीतर जो अंदर बैठी हुई इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है उसको जागृत कर रहा हूँ। और प्रत्येक मनुष्य के अंदर जो इंटेलिजेंस है वो विकसित कर रहा हूँ। तो अंदर का विकास हो तो बाहर का विकास हम एंजॉय कर पाएंगे। लेकिन अगर अंदर का विकास नहीं हुआ और बाहर का विकास हमसे ज़्यादा हो गया, then will become slave of technology. So it is the demand, आवश्यकता है अगर मनुष्यता को आपने सुखी करना है, सेव करना है। और हम सभी शिव योगियों का यही काम रहा है। जब कभी भी परेशानी होती है तो हम लोग बाहर निकल के आते हैं और अपना काम करके और फिर अपने ध्यानस्थ हो जाते हैं। तो अभी जो है नॉन स्टॉप आज्ञा हुई है, हुक्म रजाई चलना, तो उसने कहा करो काम, मैं कर रहा हूँ, सबका एक ही उद्देश्य लेके चल रहा हूँ, लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु, कोई दुखी ना रह जाए और सबके भीतर जागृति पैदा हो। नमः शिवाय।
बाबा जी के साथ बैठकर ऐसा लगता है कितना सहज दिखने वाला मनुष्य कितना अधिक देख चुका है, अनुभव कर चुका है और कितना ज्ञान संसार जो उनके भीतर है उसको वो उदारता से और रसमयता के साथ बांट रहे हैं। और फिर एक बार हम अक्सर देखते हैं हमारे आसपास के मनुष्यों को ही नहीं बल्कि संतों को भी देखते हैं तो हम अपने अंदर से एक सीमा का फ्रेम लगाकर उनकी पहचान अमुक अमुक ढंग के हैं ऐसा करते हैं। पर वो जिस तरह से देखते हैं तो जहाँ भी देखते हैं वो सीमा रहित को देख पाते हैं और ये जो संभव हो पाता है असंभव को किसी भी सीमा में देखना, उसका अनुभव आपको उनके पास बैठकर भी होता है। बहुत आनंद की बात है भारत भूमि से पधारे हुए एक ऐसे आधुनिक संत जो हमारी प्राचीन आध्यात्म ज्ञान संपदा से भी जुड़े हुए हैं और आधुनिक टेक्नोलॉजी के बारे में भी इतना स्पष्ट ज्ञान रखते हैं। थोड़ा सा सरल <laughs> बातें आपके लिए तो सारी हैं, पर ये बात इस प्रकार की है कि हम ऐसा सोचते हैं अगर आप भारत में बैठ के साधना करते हो तो क्या उसका प्रभाव अलग होता है, आप अमेरिका में बैठ के साधना करते हो तो क्योंकि हम सुनते रहे भारत देवभूमि है, उस दृष्टि से आ, किसी स्थान का साधक साधना की दृष्टि से प्रभाव के बारे में आप कुछ बताएं।
देखिए, सबसे पहली बात अहम ब्रह्मास्मि। जब मैं शुरुआत मेरी चल रही थी, जर्नी जब थी, तब भारतवर्ष में प्रत्येक तीर्थ में जाकर के मैं साधना करता था और बहुत अच्छी अनुभूति होती थी। और उसका जो वैज्ञानिक जो कारण है कि एनर्जी वोर्टेक्स, वो, वो स्थान, वो केंद्र, उसमें वो कॉस्मिक एनर्जी से जुड़े हुए हैं, तो उस आभा मंडल में आप जाते हो तो आपका ध्यान बहुत ज़्यादा लग जाता है। लेकिन वो शुरुआत में जैसे आप तैरते हो तो पहले आप लाइफ जैकेट पहनते हो, और फिर उसके बाद एक अवस्था आई कि वो सारे तीर्थ जो है वो भीतर समा गए। फिर जहाँ बैठे वहीं साधना जो है प्रारंभ हो गई। और शिव योग में कहा है कि भगवान को बाहर क्यों खोजते हो, the God is within you. तो ये सत्य है कि भारतवर्ष में बड़े से ऐसे स्थान हैं जहाँ साधना का आनंद है, लेकिन ये भी सत्य है कि जब भीतर का शिव जागृत हो जाए तो कहीं भी चले जाओ, आपकी साधना होती है और वही आनंद को आप हमेशा प्राप्त कर सकते हो। तो यहाँ भी मुझे आनंद आ रहा है, हर जगह आ रहा है। और एक चीज़ जो हमें सिखाई गई वो है वसुधैव कुटुंब। तो ये नहीं कहना कि भाई वो लोग अलग हैं, हम अलग हैं। We all are same, we all are children of God. और सत्य बात तो ये है कि हम जो भारत भूमि कह रहे हैं ये पौराणिक शब्द है। तो उस समय पूरी पृथ्वी को ही भारत खंडे बोला जाता था। आप देखो जो यूरोप है, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज नाम है, वो कहाँ से निकला? स्कंद महर्षि। तो स्कंद महर्षि का जो क्षेत्र था वो यूरोप था। आप कैलिफोर्निया जो है वो कपिल महर्षि का स्थान था। तो आप साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में चले जाओ तो वहाँ पर जो है सुब्रमण्यम स्वामी, भगवान शिव, श्री चक्र, वो सभी आपको वो मंदिर दिखाई देते हैं। और वहाँ सब भी जो है बहुत ही अनुभूतियाँ होती हैं। वास्तविक अनुभूति जो अनटच्ड एक एरिया अभी तक है फिलहाल, वो इंडोनेशिया में बाली है। बाली इतनी ज़्यादा सुदृढ़ भारतीय संस्कृति है वहाँ कि वहाँ जब टेलीविज़न प्रोग्राम शुरू होता है तो गायत्री मंत्र से होता है। मुझे वहाँ के मेयर ने बुलाया तो उसने महामृत्युंजय मंत्र वो सब पहले उसका उच्चारण किया, उसके बाद उसने जो है वो डिनर फीस्ट जो था उसको प्रारंभ किया। और आप कैरेबियन आइलैंड चले जाओ तो वो कैरेबियन आइलैंड जो है उसकी जो मूल जड़ें हैं वो भारत से गई हुई हैं। मैं इस बारी जब गया था एक महालक्ष्मी मंदिर में, तो वहाँ बहुत सारे कैरेबियन आइलैंड के लोग थे। तो उनको देखने के बाद वो जो एक ग्लिम्स हुआ तो उसमें जो उनके पूर्वज जो एक बड़ी आशा की किरण लेकर के भारत के गांवों से, कोई बिहार से, कोई कहीं और जगह से वो गए थे वहाँ, और सारा दिन वो गन्ने के खेतों में काम करते थे। रात को उनको थोड़ा मुट्ठी भर चावल और वो सब मिलता था, उसी में संतुष्ट थे, लेकिन प्रेयर करते थे भगवान से। तो मैंने कहा वो मुझे याद आ रहा है, चाहे वहाँ के हों चाहे मॉरिशस के हों, 200 बरस पुराने, 180 बरस पुराने, तो वो देवी माँ को कहते थे, दुर्गा मैया हमार ओ सुन ले विनती हमार, सुन ले विनती हमार, सुन ले विनती हमार। तो बहुत बड़े संस्कृत के तो ज्ञानी नहीं थे, लेकिन भीतर पूरे वेद समाये हुए थे और वो कनेक्ट करते थे उस कॉस्मिक ऊर्जा से, माँ भगवती से प्रार्थना करते थे कि उनके बच्चों का एक सुंदर भविष्य हो। और इसी उद्देश्य से मैं सबको बताना चाह रहा हूँ, सबको सिखाना चाह रहा हूँ कि don't think small, think big, have bigger dreams. I will guide you how to fulfill it.
Don't think small, think big, and guidance is there, guidance is here. और जैसे आप कह रहे थे कि आप जहाँ भी होते हैं आनंद होता है, तो जो आपके पास बैठते हैं उनको भी <laughs> आनंद की अनुभूति होती है। और ये जो आनंद है वो सहज स्फूर्त आनंद है। और talking about, um, Anand beyond language, and you mentioned about, uh, these countries, and I'm reminded that many of our viewers are also from Guyana, and they were, uh, taken away from India as indentured laborers over 150 years ago, and they, uh, tried and successfully sustained the cultural essence, uh, in their behavior, and, uh, that is, um, incredible, uh, feat. Um, now, um, when you talked about perfect health, uh, and probably there was a reference about how music can also help us, uh, in staying, uh, healthy, or what was that?
देखिए, अ, संगीत में हीलिंग पावर्स हैं। आइंस्टाइन जो एक वैज्ञानिक हुए, उन्होंने शिव योग के प्रिंसिपल्स को वैज्ञानिक रूप से बताया। E is equal to M C square, यानी कि जो वाइब्रेशन है उससे एनर्जी उत्पन्न होती है और उस एनर्जी से फिजिकल रियलिटी उत्पन्न होती है। Our body is a physical reality and this body has the energy which is flowing within us, and this is controlled by the vibrations. और जो शब्द है जब नाद रूप हो जाता है तो उसके अंदर कॉस्मिक वाइब्रेशंस होती हैं, और वो कॉस्मिक वाइब्रेशंस को अगर हम उसी तरीके से क्रिएट करते हैं तो हम एनर्जी को चेंज कर सकते हैं, और जब एनर्जी को चेंज करते हैं तो शरीर के रोग जो है उसको स्वास्थ्य में हम बदल सकते हैं। तो इस बारी वो रिदम ऑफ यूनिवर्स, वो तीन घंटे जो है वो मंत्रों का संगीत क्या है वो जो है मैं करने वाला हूँ, जिससे हीलिंग हो लोगों को। और वो जो पाश्चात्य संगीत है, क्योंकि संगीत के अंदर जो वाइब्रेशंस हैं, देर आर सर्टेन म्यूजिक जो अच्छा लगेगा, लेकिन उसका आउटकम होगा that it creates a depression and suicidal tendency. और एक संगीत ऐसा है जो उसकी वाइब्रेशन डिप्रेशन को दूर करती है और आदमी को ऑप्टिमिस्टिक बनाती है और स्वास्थ्य लाभ होता है। हमारे जहाँ जहाँ ये रिदम ऑफ यूनिवर्स हुए, लोगों ने आके बताया कि उनका डिप्रेशन दूर हुआ, उनको स्वास्थ्य लाभ हुआ, शरीर में जो दर्दें हो रही थी वो ठीक हो गई। लेकिन उसके साथ साथ जो मनुष्य है वो एक उमंग चाहता है, संगीत चाहता है। तो मैं अपने नौजवानों को जो वास्तविक संगीत है, उनकी संस्कृति का संगीत है, उसकी अनुभूति कराना चाहता हूँ। तो यहाँ पर एक रिदम ऑफ यूनिवर्स का कार्यक्रम भी होगा।
रिदम ऑफ यूनिवर्स के बारे में स्पष्टता आपकी उपस्थिति में जो हम प्राप्त कर रहे हैं, तो जो मन की रिदम में रहता है कोई एक महत्वाकांक्षा, एक प्रतिस्पर्धा का भाव, उसके बारे में आपने कुछ संकेत किए हैं कि किस तरह से हम उनको समन्वित रूप से ऐसे अपना सकते हैं कि जीवन संगीतमय बना रहे। बाबा जी, आपने मंत्रों का उल्लेख किया और मुझे स्मरण है कि आपके कई सीडीज़ या अन्य जो आपने, जैसे महिषासुर मर्दिनी आपने जो आपकी वाणी में है, उसको सुनकर बहुत प्रफुल्लित और आनंदित होते हैं। कोई ऐसे मंत्र जो आपको ऐसे प्रिय हैं कि सहज आप अकेले होते हैं, कभी चट्टान पर विचरण कर रहे हैं अकेले, और ऐसे इसलिए गुनगुना देते हैं उसको अपने लिए ही कि उससे आप उस मौन तक पहुंच जाते हैं जो आपका बहुत प्रिय स्थल है आंतरिक।
देखिए, सबसे पहला जो है ना, हर मनुष्य की कॉन्शियसनेस है, इंडिविजुअल कॉन्शियसनेस। हर मनुष्य का माइंड है, इंडिविजुअल माइंड। और जब वो उसका विकास करता है तो अपनी कॉन्शियसनेस को कॉस्मिक कॉन्शियसनेस से जोड़ने के लिए जो बीच का कार्य है वो है शब्द। तो शब्द को नाद रूप में जब वो क्रिएट करता है तो इंडिविजुअल कॉन्शियसनेस, वो नाद ब्रह्म, नाद को ब्रह्म कहा गया है, वो कॉस्मिक कॉन्शियसनेस के साथ एक हो जाती है। वास्तविक बात तो यह है कि जितने शिवयोगी रहे हैं, हम लोग एटम्स को इन्फ्लुएंस करने का भी ज्ञान हमको है ऑन अ कंस्ट्रक्टिव साइड, क्योंकि जो आप खाली जगह देख रहे हो, स्पेस देख रहे हो, it's not empty, it has billions and trillions of atoms. और हमको जो कुछ भी चाहिए we change the atomic configuration. और जहाँ एटॉमिक कॉन्फ़िगरेशन आपने चेंज करी तो quality of matter, property of matter, it also changes. वो बदलाव आ जाता है उसके अंदर। और उसी के साथ साथ जो यूनिवर्स में जो भी आप देख रहे हैं शून्य है, it is filled with the collective consciousness. जो हर मनुष्य जो सोच रहा है, जो फील कर रहा है, उसकी कॉन्शियसनेस से वो एक वाइब्रेशंस पैदा करता है। और जब हजारों लाखों करोड़ों लोग उसी तरफ सोचते हैं, so that becomes a collective consciousness. तो sometimes people start thinking negatively. जो सोशल मीडिया है उसमें मैसेजेस जाते हैं, तो पीपल स्टार्ट थिंकिंग नेगेटिवली। तो कलेक्टिव कॉन्शियसनेस जब नेगेटिव होती है तो क्रिएशन ऑफ डिस्ट्रक्शन, चाहे वो नेचुरल कैलामिटी या मैन मेड कैलामिटी, वो उसको पैदा करती है। तो हम शिव योगियों का काम है कि हम वो मंत्र की जो वाइब्रेशन है उसको इतना अल्ट्रासोनिक हम लोग एमिट करते हैं कि जहाँ डिस्ट्रक्टिव कलेक्टिव कॉन्शियसनेस होती है, हमारा प्रयास रहता है उसको हम डिसइंटीग्रेट कर दें, जिससे we can save the planet and the humanity. और जितने भी असेंडेड मास्टर्स हैं वो यही सब चाहते हैं। तो ये एक माध्यम है, मंत्र से पूरा एटॉमिक पावर जो है, जैसे एटॉमिक पावर है वो एनर्जी के लिए भी इस्तेमाल होती है, और एटम की पावर जो है वो डिस्ट्रक्शन के लिए भी होती है, क्योंकि जब एटम को विघटित किया जाता है तो ऊर्जा पैदा होती है। तो एक तो जो एटॉमिक साइंस है उसके द्वारा की जाती है, दूसरी शिवयोग साइंस के द्वारा की जाती है। तो ज़्यादातर हम जो है न्यूट्रलाइज करते चलते हैं, कहीं भी हो, दिखता नहीं है लेकिन होता बहुत कुछ है। जो दिखता है वो है नहीं, और जो है वो दिखता नहीं, लेकिन उसकी जो आज्ञा है वही पूर्ण हो, उसी तरफ हम चलते हैं।
जो दिखता है वो है नहीं और जो है वो दिखता नहीं है। बहुत सूक्ष्म बात को जिस मुस्कान के साथ बाबा जी ने हम तक पहुंचाया है, उसका आधार लेते हुए मैं एक निवेदन आपसे यदि करूं कि कोई मंत्र आप यदि उच्चारण करके हमारे दर्शकों तक पहुंचाएं जो
देखो, सबसे बड़ा जो है एक ओंकार सतनाम वाहेगुरु वाहेगुरु, जो सच्चा नाम है, जो ट्रुथफुल साउंड है, वो है ओम का। तो उसकी ध्वनि जब आप करते हैं तो बहुत लाभ होता है। मैं थोड़ा सा अपने मुंह से इसलिए नहीं बोलूँगा क्योंकि उसमें नाद होता है, तो मालूम नहीं कौन किस लेवल के ऊपर सुन रहा हो, तो I will not like to create disturbance. लेकिन ओम का शब्द जो है वो परम शब्द है।
ये जो परम शब्द ओम को लेते हुए ऐसी एक प्यास रहती है कि जब बाबा जी के पास बैठने का अवसर हो तो हमेशा बैठे रहो, पर उनको आप अपने भीतर उनके ज्ञान के जो संकेत हैं या किस तरह से जीवन में योग को लाया जाए और शिव योग किस तरह से आपको हर स्तर पर उन्नत करने में सहायक हो सकता है, उसकी समझ वो धीरे-धीरे हमारे भीतर विकसित हो, ऐसी प्रार्थना के साथ-साथ मैं एक बात और आपसे जान लेना चाहता हूँ। जैसे आपने अनुभूतियों की बात की, आपने कहा अमुक अमुक स्थानों पर साधना करते हुए विशेष अनुभूतियाँ हुई थी, और बाकी की कई बातें आपकी जो जब आप कहते हैं तो सहज लगती हैं, वो अगर उस तरह से नहीं देखी जाए तो चमत्कारिक सी लगती हैं। तो एक सामान्य जन के लिए जो आपकी अनुभूति चमत्कारी को ऐसी यदि आप बता <laughs> बता देना चाहें तो बताएं, अन्यथा ऐसा क्षण जिसमें वो आनंद वो हो सकता है वो निरंतर हो पर कभी और अधिक सघन रहा हो आपके भीतर, कुछ ऐसा खुला हो जो ऐसे सौंदर्य के झरना सा बहा हो, जिस क्षण को आप यदि थोड़ा सा हमारे साथ बांटें।
सबसे अनुभूति वाला समय जब मुझे आत्म साक्षात्कार की अनुभूति हुई थी, और वो शक्तिपीठ भारतवर्ष में है नैना देवी। तो मैं सभी शक्तिपीठों में साधना कर रहा था और वहाँ दोपहर को पहुँचा, कोई भी नहीं था। ये सब रचना भगवान खुद ही करता है, कोई व्यक्ति नहीं था, मैं अकेला ही था। तो वहाँ बैठ के जब मैं साधना कर रहा था तो उस समय वो अनुभूति हुई जहाँ माँ भगवती के साथ एकत्व की स्थिति उत्पन्न हुई और वो आनंद को मैं बोल नहीं सकता और कितना समय मैं उसी में था। और उसके बाद एक इच्छा ये हुई कि सब कुछ तो प्राप्त हो गया, अब मुझे कुछ चाहिए ही नहीं, मैं तो यहीं रहूँगा, इसी स्थिति में रहूँगा। तब आदेश हुआ कि सभी ने कर्म करना है, तुम योग की स्थिति में प्राप्त हुए हो, लेकिन अब कर्म योग भी करना है। जो तुमको मिला है उसको बांटना है। You have achieved the God, but you become instrumental in spreading the light of God and become a torch bearer. तो वो जो अनुभूति वहाँ हुई थी, वो मैं उसी को अनुभव करता हुआ ध्यानस्थ होता हूँ और उसी को योगस्थ कुरु कर्माणि, हमेशा उस योग की स्थिति में जब मौका मिलता है तो उसी समाधि में मैं चला जाता।
बाबा जी बहुत बहुत आपका आभार है। और आपके पास बैठे हुए जैसे रोम रोम आनंद से तालियां <laughs> बजा रहा हो प्रसन्नता से, ये जो उजियारा है श्रद्धा के साथ जिसका संबंध है, ये जो आश्वस्ति है जो अक्षय आश्वस्ति सी लगती है, ये जो सीमातीत के साथ में संबंधित होने के भाव को प्रखरता से उजागर करने वाले मनीषियों की सन्निधि है, वो निश्चित रूप से हमारे लिए कृपा का हेतु है। और बाबा जी आपकी उपस्थिति में मुझे ऐसा स्मरण आता है कि मैं जयपुर में बड़ा हुआ, मेरे जो बड़े भाई हैं उन्होंने आपसे प्रभावित होकर और शिवयोग के कुछ शिविर भी अटेंड किए और मेरे घर में कई कमरों में आपकी तस्वीरें हैं। तो मैं तो ऐसे तस्वीर की तरह <laughs> देखता रहा, पर कहीं ना कहीं मेरे मन में था कि ऐसा अवसर आए कि आपके दर्शन हो, तो शायद वो कभी के संस्कार, ऐसी इच्छाएं ऐसे किसी समय आकर पूरी हो जाती हैं। और ऐसी बात उजागर करने की नहीं है, पर मैं शायद एडिट भी कर दूं इसको दर्शकों के लिए नहीं, पर आपके साथ बांटना चाहता हूँ। तो आपके पास आने में जो विलंब हुआ, तो हम एक अरुणाचल आश्रम गए और वहाँ पता नहीं कैसे ये प्रेरणा हुई कि ललिता सहस्त्र नामावली का पाठ करने का हुआ। तो मुझे लगता है वो कोई सूक्ष्म स्तर पर जो आपके भीतर की चेतना है वो आपके पास आने वाले का मन कैसे शुद्ध हो, इस और भी सजगता से या अनायास ऐसा कुछ करुणा करती है।
देखिए, कर्ता पुरुष एक ही है और हर कुछ जो होता है उसी की चिति के स्पंदन से होता है। और ये तो बड़ा शुभ है कि आपने ललिता सहस्त्र नाम का पाठ किया, क्योंकि जो अद्वैत श्री विद्या है वो सबसे उच्चतम साधना है। और वो साधना जब प्राप्त कर ले मनुष्य तो उसके बाद कुछ बचता नहीं, और वो ब्रह्म ज्ञान की ही साधना है। और जो ललिता सहस्त्र नाम, ये जो चार खंड हैं इसके, एक है ललिता सहस्त्र नाम, एक है ललिता त्रिशती, एक है ललिता खड़गमाला और एक है सौंदर्य लहरी। ये तंत्र शास्त्र के उच्चतम विभाग हैं, ग्रंथ और विभाग। और सहस्त्र नाम जो एक हजार नाम है वो एक हजार अध्याय है तंत्र साधना के। नाम तो खाली आप बोल रहे हो, नाम लेने से ही कितनी ऊर्जा होती है, लेकिन जब आप समझ जाते हो तो एक एक शब्द को जब खोलते हो तो उसमें भंडार है। आपके अंदर वो सारी फैकल्टीज हैं डॉर्मेंट फॉर्म में। तो ये अद्वैत श्री विद्या के माध्यम से ही उसको खोला जाता है। और उस समय जो अनुभूति होती है, आपने अभी कहा चमत्कार, तो आपका जीवन पूर्ण चमत्कारों से भरा हुआ है, अनंत के चमत्कार। You are a being of infinite possibilities. आप जो भी कुछ सोच सकते हो, कुछ भी सोच सकते हो, आपके अंदर क्षमता है वो करने की। और वो सब हमारे सप्तऋषियों का जो ज्ञान है शिव योगियों का, वो शिव योग के माध्यम से हम उसकी साधना जब करते हैं तो जब हम खुलते हैं तो दुनिया में हम लोग बोलते हैं चमत्कार है, तो हमें ये लगता है कि अरे हम ये भी कर सकते हैं, हम ये भी कर सकते हैं, क्योंकि जो पांच तत्व हैं, अग्नि, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, एक एक तत्व की सिद्धि कर लें तो उस तत्व के साथ ही आप एक हो जाओगे। मैं एक शिवयोगी को मिला, उसने अग्नि तत्व सिद्ध किया हुआ था। तो जब अग्नि खूब प्रज्वलित हुई तो मंत्रोच्चारण हुआ तो वो सहज ही अग्नि के अंदर बैठ गया। तो लंबी लंबी दाढ़ी थी, ना दाढ़ी जली, ना कपड़े जले, ना कुछ हुआ। उसी तरीके से जब जल की सिद्धि हो जाती है तो जल में आदमी डूबता ही नहीं। मेरा गुरु सुबह समुद्र के किनारे सैर करने जाता था, तेज तेज चलता था, कभी ध्यान नहीं रहा तो पानी में ही चलता हुआ आगे तक निकल जाता था, फिर वापस आ जाता था। अब ये सारी बातें हम कोशिश करते हैं कि ज़्यादा ना कहें, क्योंकि शिवयोग में हम चमत्कार नहीं दिखाते, लेकिन जहाँ आवश्यकता होती वहाँ चमत्कार का एक अध्याय खोल ही देते हैं, जैसे कृषि का अध्याय है। और फिर उसके बाद वाटर टेबल की जो प्रॉब्लम हुई कि पानी का स्तर नीचे चला गया, तो फिर मैंने शिव योगियों को बताया कि कैसे पानी का स्तर ही आप ऊपर ले आओ। भारतवर्ष में सूखा पड़ा लाटूर में, तो गवर्नमेंट सजग थी, उन्होंने ट्रेन से एक बड़ा क्रांतिकारी उपाय निकाला कि ट्रेन में हर वो सिलेंडर डाल के सारे पानी भर के लाटूर में भेजा कि लोग पानी पी सके। उसी पूरे लाटूर जो सूखाग्रस्त था, एक वहाँ पे एग्रीकल्चरल फार्म था शिवयोगी का। हर तरफ सूखा था और उसके वहाँ आम का बगीचा था, और हर पेड़ पे पत्ते कम और आम ज़्यादा लटक रहे थे, और उसके आजू बाजू जाओ तो कुएं सूखे हुए, जलाशय सूखे हुए, लेकिन वो शिव योगी के खेत में पानी कुएं का इतना भरा हुआ था, जल स्तर। अब अगर फिजिक्स की बात है तो यहाँ पानी है, इधर पानी नहीं, तो वो नीचे जाना चाहिए, लेकिन वो वैसा है। So it is a science beyond science, तो is a science of consciousness. तो ऐसे बहुत से शिव योगी हैं। तो ये भी एक चमत्कार है, लेकिन ये मनुष्य को भला करने वाला चमत्कार है। लोगों के कैंसर ठीक हो रहे हैं, ये मनुष्य का भला करने वाला चमत्कार है। तो हम लोग वैसे तो बोलते हैं ना चमत्कार को नमस्कार, हम वो चमत्कार नहीं करते, लेकिन जहाँ लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु, वहाँ अपने पोटली से कुछ निकाल के सबको दे देते हैं।
तो जो सबको दे देते हैं और इतने उदार हैं, तो चलते चलते आप हमारे दर्शकों को या मुझे <laughs> मुझे कोई संकेत, वैसे तो आपने पूरी उदारता से पूरे बातचीत में बहुत प्रचुर मात्रा में जो संपदा उड़ेली है उसके लिए आपका बहुत कृतज्ञता के साथ आभार व्यक्त करते हुए कोई और बात, कोई और संकेत जो जनहित के लिए हो, सबके कल्याण के लिए हो, आप कृपा करके।
I am not this body, I am the soul, Shivoham, I am Shiva. ये मैसेज है।
ये मैसेज शब्दों के साथ तो स्वीकार नहीं किया जा सकता है, मौन रहकर ही और कृतज्ञता से भरा हुआ आनंद से लबालब मौन ही इसको स्वीकार कर सकता है। जब अहम ब्रह्मास्मि के समानार्थक भाव को हमारे आज की भाषा में हम किसी अनुभूति से परिपूर्ण मनीषी से सुनते हैं तो वो हमारे लिए एक विशेष गौरव और कृतकृत्यता की बात है। बहुत बहुत ये मंगल कामना विराट के चरणों में रखते हुए कि जो आपका शिव संकल्प है वो सिद्ध हो ही और उसमें अधिकाधिक सहयोग सबकी ओर से मिले, क्योंकि ये जगत के साथ साथ उस व्यक्ति विशेष के लिए भी कल्याण का हेतु होगा, इसमें कुछ संदेह लगता नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद, प्रणाम। हमारे वक्त की धड़कन, हमारा चिंतन, हमारी भावनाएं, हमारे विचार, कभी कोमल बातचीत तो कभी इंटरेक्शन तेज तर्रार। तय करें मिलकर what is wrong, what is right. ITV पर Ashok Vyas के साथ Insight Tonight.